हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं आप लोग अच्छे होंगे। तो यूपी पुलिस कांस्टेबल भर्ती की जो टेंडर प्रोसीजर था उसका मैं आप लोग को पूरा जो डिटेल में इस वीडियो में बताने वाला हूं कि कब तक वैकेंसी आने की उम्मीद है और कब तक वैकेंसी आ जाएगी। तो जैसा कि आप लोग पिछले दिनों में आप लोगों ने देखा होगा, जो साइट पे जो ई आई ओ जो भी आप लोग का टेंडर वाली जो प्रक्रिया थी वो पूरी की गई थी। तो उसमें आप लोग को बताया गया था कि आप लोग को जो है 25 यानी 25 अगस्त तक आप लोग को जो है इसमें क्या होगा, आप लोग को टेंडर की जो कंपनियां हैं वो शामिल हो सकती हैं। तो उस वहाँ तक आप लोग को डेट दी गई थी कि वहाँ पे जो भी कंपनियां हैं वहाँ पे आके अपना एनरोल कर सकती हैं। तो वहाँ पे जो डेट दी गई थी 25 तारीख यानी आज, आप लोग को आज अपडेट मिल जाएगी यूपी पुलिस भर्ती की। अगर आज उसमें कंपनियां कोई चुन के आ जाएंगी, अगर इसमें कंपनी नहीं चुनती है तो इसकी डेट आगे भी थोड़ी बढ़ाई जा सकती है, क्योंकि नेक्स्ट और टाइम दिया जा सकता है कि जो कंपनियां हैं अगर वो आगे नहीं आई हैं तो उसको थोड़ा सा टेंडर के लिए आगे डेट बढ़ाई जा सकती है, यानी नेक्स्ट डेट दी जा सकती है, क्योंकि पिछली भर्तियों में भी ऐसा हो चुका है। तो अगर आज टेंडर फाइनल हो जाता है तो आप लोग की भर्ती भी बहुत जल्दी आने वाली है और आप लोग को जो है टाइम बहुत कम मिलने वाला है एग्ज़ाम के लिए। और मेरी उम्मीद ये है कि अब भर्ती में जो है टेंडर की जो प्रक्रिया है वो जल्दी पूरी हो जाएगी। काफ़ी समय से ये प्रक्रिया चल रही है, तो सारी जो है चीज़ें क्लियर हैं। अब सिर्फ जो कंपनियां हैं, कौन सी कंपनी जो है एग्ज़ाम कराएंगी, यही इसमें सामने आएगा और आप लोग को एक जो है फॉर्म आ जाएगा और आप लोग उसको अप्लाई करेंगे। देन उसके बाद आप लोग को कैलेंडर भी जारी होगा, आप लोग का एग्ज़ाम भी कब होगा ये भी चीज़ें बताई जाएंगी। तो आप लोग अपनी तैयारी करते रहें। आज अपडेट शाम तक जो भी आएगी मैं आप लोग को ज़रूर बताऊंगा। मुझे कहीं से जानकारी अगर मिलती है यूपी पुलिस भर्ती से रिलेटेड, मैं आप लोग को बताने की पूरी कोशिश करूंगा। और टेंडर में सारी बातें खुल के आ जाएंगी, जैसे ही होगा तो आप लोग को होम साइट पर भी देखने को मिलेगा। तो जैसे ही मुझे जानकारी मिलती है मैं आप लोग को इसके बारे में ज़रूर बताऊंगा। तो आज शाम तक आप इंतज़ार कर लीजिए, जो भी आएगा खुल के आ जाएगा सामने, डेट या डेट आएगी या फिर टेंडर जो है आगे बढ़ेगा, इसकी भी पूरी डिटेल आप लोग को देखने को मिलेगी। तो यही मैं आप लोग को जानकारी देना चाहता था कि आप लोग की जो है भर्ती प्रक्रिया बहुत जल्दी पूरी होने वाली है, तो आप लोग बिल्कुल अच्छे से तैयारी करते रहें। और आप लोग को मैं जो है क्वेश्चन पेपर कराने वाला हूं जो होंगे जीके के। तो जीके के टेस्ट सीरीज मैं अपने चैनल पर बताऊंगा, जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन भी होंगे और नए क्वेश्चन जो होंगे वो ऐड किए जाएंगे। तो आप लोग को सुबह सुबह जो है ये वीडियो मिल जाएगी और आप लोग इसको ज़रूर वॉच करिए। ज़्यादा बड़ी वीडियो नहीं होगी, कुछ क्वेश्चन ऐसे होंगे जो आप लोग के लिए काफ़ी हेल्पफुल हो सकते हैं, तो आप लोग वीडियो को ज़रूर देखें। तो जो यूपी भर्ती पुलिस भर्ती है, जो काफ़ी सारे लोग जो है इसकी तैयारी करना चाहते हैं, तो हमारे साथ जुड़े रहें और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप लोग को हर एक नोटिफिकेशन मिलती रहे। यूपी पुलिस में काफ़ी सारी वैकेंसीज हैं, तो आप लोग इस बार ज़रूर अप्लाई करिए और जिनकी भी एज है तो आप लोग तैयारी करते रहिए। और आप लोग को समय बहुत कम मिलने वाला है क्योंकि 2024 में चुनाव है, तो उससे पहले भर्ती प्रक्रिया का जो है आधा प्रोसेस तो हो ही जाएगा अगर पूरा नहीं होगा, लेकिन एग्ज़ाम आप लोग को पूरा करा लिया जाएगा, उसके बाद आप लोग को रनिंग के लिए समय नहीं मिलेगा। तो मिलते हैं ऐसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। मैं जो भी अपडेट होगी मैं शाम को आपको ज़रूर बताऊंगा, तो आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो हम शाम को मिलते हैं नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।